महँगाई के खिलाफ आज दिल्ली में कांग्रेस की हल्ला बोल रैली हुई, जिसमें कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने बीजेपी और पीएम मोदी को जमकर निशाने पर लिया, जिसके जवाब में बीजेपी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके राहुल गांधी और सोनिया गांधी को निशाने पर लिया। बीजेपी के प्रवक्ता संबित पात्रा ने कांग्रेस की रैली को परिवार बचाओ रैली करार दिया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के दर्जनों नेता बेल पर बाहर हैं। Rahul Gandhi National Herald case में आरोपी हैं। सोनिया और राहुल दोनों जमानत पर बाहर हैं। बीजेपी ने कहा कि भ्रष्टाचारियों पर कार्रवाई होती रहेगी।
आज राहुल गांधी जी ने वही किया जो वो करते आ रहे हैं। एक ही स्क्रिप्ट है 2014 से, आज फिर से राहुल गांधी जी ने उसी स्क्रिप्ट को पढ़ा है। राहुल जी का कहना था कि देश में नफरत और क्रोध भरा हुआ है। वैसे अगर ध्यान से आप लोगों ने सुना होगा तो आज राहुल जी के भाषण में नफरत और क्रोध था। और राहुल जी ने एक बात मगर बिल्कुल सही कहा। उन्होंने कहा कि नफरत केवल उसी के जहन में होता है जिसके मन में डर होता है। जिसके मन में डर नहीं, वो कभी भी नफरत को उत्पन्न नहीं कर सकता, वो कभी भी नफरत को जन्म नहीं दे सकता, वो कभी भी क्रोधी नहीं होता है। बिल्कुल सही। राहुल जी, पाँच हजार करोड़ के नेशनल हेराल्ड घोटाले में आप और सोनिया जी बेल में बाहर है, जाँच चल रही है। आप लोगों ने कोर्ट में गुहार लगाया था कि हमें बेल दिया जाए, हमें इस केस में, इस केस को खारिज किया जाए, उसे क्वैश किया जाए, मगर सुप्रीम कोर्ट ने भी आपके इस अपील को खारिज किया। स्वाभाविक है, जो लोग भ्रष्टाचारी थे, जो लोग भ्रष्टाचारी हैं और जिनको लगता था corruption is their birth right and to get away from corruption, to get away from the institutions of India is their entitlement, कि उनकी एंटाइटलमेंट है, उनके ऊपर कोई जाँच नहीं होगी, तो स्वाभाविक है वो आज डरे हुए हैं। और यही डर है राहुल गांधी जो आपके भाषण में नफरत और क्रोध झलक रहा था। अगर सही बताएँ तो ये रैली एक परिवार बचाओ आंदोलन था, एक परिवार बचाओ रैली थी। जिस प्रकार से नेशनल हेराल्ड केस में खुद इनके पूर्व मुख्यमंत्री, चार-चार बार के मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के, दशकों पहले जिनकी मृत्यु हो चुकी है, उन्होंने भी नेशनल हेराल्ड के विषय को उठाया और आज गांधी परिवार को लग रहा है कि वो संपूर्णतः घिर गए हैं, तो अपनी साख को बचाने के लिए, अपने अस्तित्व को बचाने के लिए उन्होंने इस रैली का स्वांग किया है।
राहुल जी, आज भी आप पहले तो पाँच उद्योगपति कहते थे, उसमें तीन उद्योगपति कम हो गए, आज दो उद्योगपतियों के विषय में आप बात कर रहे थे। 2014 से ही आप कहते आ रहे हैं उद्योगपति उद्योगपति। राहुल जी, जहाँ तक आपका यह स्टेटमेंट है कि यह देश दो उद्योगपतियों का है, बड़े स्पष्ट रूप से हम कहना चाहेंगे कि आपकी पार्टी केवल परिवार के दो सदस्यों की पार्टी है, यह देश भारतीयों का है। आपकी पार्टी सबकी नहीं है, आपकी पार्टी तमाम कांग्रेसियों की नहीं है। आप देश की बात करते हैं, केवल दो परिवार के सदस्य सोनिया जी और राहुल जी एक म्यूजिकल चेयर के अंतर्गत अध्यक्ष बनते जा रहे हैं। कोई तीसरा व्यक्ति इस पार्टी का अध्यक्ष तक नहीं बन सकता। वो आज देश के विषय में और उद्योगपति के विषय में कमेंट कर रहे हैं। एक लीडर ऑफ ऑपोजिशन ने, देश के एक सांसद ने, एक पूर्व पार्टी के अध्यक्ष ने जिस प्रकार के भाषा का प्रयोग संवैधानिक संस्थाओं के लिए किया है, यह चिंता का विषय है। राहुल गांधी ने न केवल मीडिया अपितु जुडिशियरी और इलेक्शन कमीशन को आड़े हाथ लिया, तीनों स्तंभों को बिका हुआ बताया और उद्योगपतियों के दबाव में बताया। मैं पूछना चाहता हूँ मीडिया से, मीडिया के बिना हम अधूरे हैं, मीडिया के बिना लोकतंत्र कभी स्वस्थ रूप से आगे नहीं बढ़ सकता है। Without media this democracy is incomplete. Democracy can never move ahead if you do not support media and the media does not support us. Congress के दर्जनों नेता आज बेल पे बाहर है because of the humongous corruption that they have committed. और स्वाभाविक है, भ्रष्टाचार किया है तो जाँच होगी। इसलिए यह बताना कि एजेंसीज उद्योगपतियों के लिए काम कर रहे हैं, कहीं ना कहीं आपके अंदर के गिल्ट भाव को, आपके अंदर के ग्लानि भाव को दर्शाता है। Today we are the fifth largest economy of the world. आज हम विश्व के पाँचवें सबसे बड़े आर्थिक स्तंभ हैं, आर्थिक जगत है। हमने ब्रिटेन को भी परास्त किया है। आज ब्रिटेन छठे नंबर पे है तो भारतवर्ष आज पाँचवें नंबर पे है। याद करिए राहुल जी, आपके समय एक ऐसा वक्त आया था जब भारत फ्रजाइल फाइव इकोनॉमी में काउंट होती थी। We were the fragile five economy under Doctor Manmohan Singh and Sonia Gandhi. India has come feets forward under the leadership of Prime Minister Narendra Modi. जो आपने अंत में कहा ना राहुल जी कि जनता सब जानती है, जनता सब जानती है, तभी तो भारतीय जनता पार्टी को वोट देती है।
तभी तो आज कांग्रेस खत्म हो चुकी है, तभी तो आज कांग्रेस उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में जहाँ से कांग्रेस आरंभ हुई थी वहाँ आज वो अपने जमानत तक को बचा नहीं पा रही है। वाकई राहुल जी, जनता सब जानती है and you have to be more responsible in the future.
सभी देशवासियों को गणेश चतुर्थी की हार्दिक शुभकामनाएँ।
और अधिक खबरों के लिए आप हमारे YouTube channel Dainik India Darpan को अभी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।